बिहार में जमुई के डाड़ा गांव के चुनाव में एक अनोखा कारनामा हुआ। यहां 90 साल की महिला मुखिया का चुनाव जीती है। जब बुजुर्ग महिला ने पर्चा दाखिल किया तो लोगों ने उसका मजाक उड़ाया था, मगर वोटिंग के नतीजों ने सबकी बोलती बंद कर दी। बुजुर्ग महिला ने गांव के घर घर जाकर संपर्क किया। बुजुर्ग महिला ने बताया कि मेरे बेटे ने एक बार चुनाव लड़ने के लिए बोला और मैंने हाँ कर दी। इसके बाद मैं घर घर जाकर लोगों से मिली और वोट देने की अपील की। फिर 90 साल की सुनीता देवी ने अपनी निकटतम प्रतिद्वंदी ललिता देवी को 140 वोटों से हरा दिया और सबसे बुजुर्ग महिला मुखिया बन गई। चुनाव में चार बेटों की मां सुनीता देवी के जज्बे को गांव के लोगों ने सम्मान दिया और सपोर्ट करके उनको जिता दिया। जानकारी के मुताबिक सुनीता देवी के 10 नाती पोते हैं। सुनीता देवी के बेटे विजय यादव ने बताया कि मां की जीत से हम सब उत्साहित हैं। दरअसल बरहट ब्लॉक के डाड़ा गांव में मुखिया पद के लिए 90 साल की बुजुर्ग महिला सुनीता देवी ने नामांकन का पर्चा भरा था। सुनीता देवी ने अपनी बहू के निधन के बाद पंचायत के मुखिया के पद पर चुनाव लड़ने का फैसला लिया। बढ़ती उम्र के बावजूद जोश और ऊर्जा का क्षेत्र वह मतदाताओं से मिलने के लिए निकल पड़ती थी। घर घर जाकर वोट मांगती थी। आखिर चुनाव का दिन आया और सुनीता देवी को लोगों का समर्थन मिल गया। चुनाव में सुनीता देवी को 1728 वोट मिले, वहीं उनकी प्रतिद्वंदी ललिता देवी ने 1588 वोट हासिल किए। महिला सीट होने के कारण इस सीट पर चार महिला प्रत्याशी लड़ रही थी। हालांकि जब मतों की पेटी खुली तो सुनीता देवी की किस्मत खुल गई और वह सबसे बुजुर्ग महिला प्रधान बन गई। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।